नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 27 जुलाई 2022 के डेली न्यूज एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज The Hindu से मैंने आर्टिकल्स उठाए हैं, कुछ आर्टिकल्स मैंने आज पीआईबी से उठाए हैं, एक दो और मिसलेनियस हैं। The Hindu के एडिटोरियल्स भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। कौन कौन से करंट और एडिटोरियल में डिस्कस करने वाला हूं? तो भाई Current Affairs में इरेशनल पोल फ्रीबीज होने चाहिए नहीं होने चाहिए, इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा है। बीजेपी की ही एक मेंबर अश्विनी उपाध्याय जी ने यहाँ पे पिटीशन फाइल की, इसको देखेंगे। गुजरात एक ड्राई स्टेट है, शराब बिकना मना है, उसके बावजूद फर्जी शराब पीने से, फेक शराब पीने से 36 लोगों की जान गई, 40 लोग हॉस्पिटल में एडमिट है, इसको देखेंगे। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में अगर थर्ड पार्टीज ज्वाइन करती हैं तो ये इलीगल होगा, क्योंकि ये प्रोजेक्ट जिस इलाके से निकलता है वो इंडिया का इलाका है, तो इसलिए इंडिया इसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट सबमिट कर रहा है। रशिया इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को 2024 के बाद छोड़ देगा। ग्लोबल ग्रोथ को लेके आईएमएफ ने जो भी ग्रोथ एक्सपेक्टेशंस की है उससे थोड़ा डाउन साइजिंग की है, थोड़ा कम किया है उन ग्रोथ एक्सपेक्टेशंस को, ये क्या है इसको देखेंगे। फिर अंटार्कटिका की लाइट मेंटल्ड एल्बेट्रॉस नाम की जो बर्ड है वो इंडिया के तमिलनाडु में पहुँच गई है, पाक बे के आसपास। तो जितने भी यहाँ पे रिसर्चर्स हैं वो बड़े आश्चर्यचकित है, यार अंटार्कटिका की बर्ड इंडिया कैसे पहुँच गई, इसको समझेंगे इसकी वजह क्या है। Right to health for all के लिए क्या लॉज है इंडिया के अंदर, ये एक्चुअली में राज्यसभा लोकसभा का सेशन चल रहा है, वहाँ के रिप्लाई में बताया गया है। फिर भाई average life expectancy at birth 20 साल से इंप्रूव हुई है, ये भी जवाब में बताया जा रहा है। और schedule caste schedule tribes prevention of atrocities act 1989 कैसे काम कर रहा है ये भी बताया जा रहा है। तो रिसेंटली लोकसभा और राज्यसभा के सवाल जवाबों में ये आंसर्स दिए गए, इनको देखेंगे। फिर भाई एडिटोरियल्स देख लेते हैं। एडिटोरियल में यूएस का क्या नया रोल निकल के आने वाला वेस्ट एशिया में, इसके ऊपर एक एडिटोरियल है। फिर ओवरऑल एक एडिटोरियल यह है कि किस प्रकार से सरकार सिविल सोसाइटी को बर्बाद करी, तो बीजेपी और नरेंद्र मोदी जी के ऊपर यहाँ पे इल्जाम लगाया जा रहा है कि इन्होंने ओवरऑल हमारी सोसाइटी को, डेमोक्रेसी को सब बर्बाद कर दिया है, सिविल सोसाइटी खराब हो गई है, ये सब राहुल मुखर्जी साहब बोल रहे हैं। बिल्कुल ही एंटी गवर्नमेंट आर्टिकल है, जो लोग सरकार को नहीं पसंद करते हैं वो अलग से पढ़ लें, हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं। उसके बाद भाई 5G networks, terrestrial 5G networks को अगर आप लियो लो अर्थ सैटेलाइट नेटवर्क के साथ मिला दें तो terrestrial 5G networks plus LEO sat networks इनके साथ मिला दो, तो इससे जो ओवरऑल एक कंसोलिडेटेड नेटवर्क बनेगा ना, वो इंडिया के अर्बन प्लस रूरल दोनों इलाकों में ब्रॉडबैंड और बाकी सर्विसेज की कवरेज बढ़ा सकता है, इसको देखेंगे। फिर कालाकुरुची तमिलनाडु में जो बवाल हुआ एक स्कूल गर्ल के मरने की वजह से, इसके बारे में बात करेंगे। चेस ओलंपियाड हो रहा है तमिलनाडु के अंदर, इसके बारे में बात करेंगे। और म्यांमार की जनता ने 4 लोगों को एग्जीक्यूट कर दिया, इसके बावजूद म्यांमार का रेजिस्टेंस बढ़ेगा, इस रिस्पेक्ट में आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है इसके बारे में बात करेंगे। तो अच्छे आर्टिकल्स हैं। सबसे पहले word of the day luddite. Luddite मतलब जो चेंज के अपोज हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल मॉडर्न चीज क्या है, फोन रखना, बट कोई इंसान बोले कि मेरी प्राइवेसी रखनी मुझे फोन नहीं चाहिए, तो उसको बोला जाएगा ल्यूडाइट, जो चेंज को अपोज्ड हो, खासकर टेक्नोलॉजिकल चेंज को।
तो कोई कैलकुलेटर यूज़ कर रहा है, वो बोला कैलकुलेटर नहीं यूज़ करो, थोड़ा हाई फाई डिजिटल कैलकुलेटर। तो कहते क्या ज़रूरत है भाई चीज़ों को अपडेट करने की, अपग्रेड करने की, मतलब टेक्नोलॉजिकल चेंजेस में कोई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड ना रहे, इसको आप बोलते हो ल्यूडाइट। और चूँकि ओवरऑल बात जब टेक्नोलॉजिकल चेंजेस होते हैं तो आपकी प्राइवेसी में भी खलल पड़ेगा, तो एक इंसान जो बोले कि मैं स्मार्टफ़ोन नहीं रखना चाहता अपनी प्राइवेसी के लिए, उसको आप क्या बोल सकते हो, ल्यूडाइट बोल सकते हो। चलिए पहली न्यूज़ जीएस पेपर टू के रिस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा कि भाई इरेशनल पोल फ्रीबीज को रोकने के लिए क्या कर रहे हो। 26 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ने ओरली केंद्र की सरकार से पूछा है कि भैया फाइनेंस कमीशन से ये पूछ के बताओ कि भाई क्या किया जा सकता है यहाँ पे फ्रीबीज को रोकने के लिए। अब ओवरऑल फ्रीबी क्या होते हैं कि इलेक्शन के समय पे ओवरऑल हम फ्री बिजली देंगे, हम फ्री पानी देंगे, हम आपके जो भी लोन है वो माफ कर देंगे, इस प्रकार के बहुत से पोल प्रोमिसेस करती हैं सरकार और उसको टैक्स के पैसों से देती है। क्या ये मोडस ऑपरेंडी सही है? क्या ये फाइनेंशियली सस्टेनेबल है? इसका सवाल कौन पूछता है, इसका जवाब कौन देता है? जब इलेक्शन कमीशन से पूछा गया तो इलेक्शन कमीशन ने साफ साफ अपने एफिडेविट में लिख दिया कि भाई देखिए, जो भी पोल प्रोमिसेस में, जो भी इलेक्शन मैनिफेस्टो में पॉलिटिकल पार्टी प्रॉमिस कर रही है वो फाइनेंशियली सस्टेनेबल है या नहीं है, ये चेक करना केवल वोटर का काम है। मतलब मेरे आपके जैसे लोग जो पॉलिटिकल पार्टी को वोट देते हैं, हमें ये चेक करना कि जो भी प्रोमिसेस हमें पॉलिटिकल पार्टीज और लीडर्स के द्वारा किए जा रहे हैं वो सही हैं या नहीं है। इलेक्शन कमीशन अपने रोल में उसको चेक नहीं कर सकता, समझे। इलेक्शन कमीशन ने साफ साफ अपने हाथ खड़े कर दिए और बोला कि भाई देखिए, हमारे पास सरकारी पॉलिसीज और डिसीजंस को चेक करने का लॉजिक या पावर नहीं है। ओवरऑल हम ये देखते हैं कि इलेक्शन न्यूट्रल तरीके से हो, इलेक्शन के बाद अपने पोल प्रोमिसेस को ये सरकारें पूरा करेंगी या नहीं करेंगी, इसके लिए कोई भी इनेबलिंग प्रोविजन इलेक्शन कमीशन के पास है नहीं। तो या तो आप हमको ताकत दो, हमसे अभी की ताकत में ये मत बोलो कि हम ये चेक करें कि जो भी पोल प्रोमिसेस दे रहे हैं ये पॉलिटिकल पार्टीज, क्या ये लॉन्ग टर्म में फुलफिल करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये जो फ्रीबी बांटने वाली चीज है, इसके ऊपर check and balances election commission तो नहीं लगा सकता, इलेक्शन कमीशन ने साफ साफ बोल दिया। फिर भाई कांग्रेस के दिग्गज नेता लॉयर कपिल सिब्बल साहब भी बैठे थे वहाँ पे, अगला केस का नंबर उनका था। तो सुप्रीम कोर्ट के जज ने सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल साहब से बोल दिया कि साहब आप तो पार्लियामेंटेरियन लॉयर हो, आप अपना व्यू पॉइंट बताओ। तो कपिल सिब्बल साहब ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस को एड्रेस करते हुए बोला कि योर ऑनर, आपकी बात बिल्कुल सही है, ये जो फ्रीबीज हैं this is a big challenge. वो सरकारें जो ओवरऑल ज्यादा पैसों का अनाउंसमेंट करके बताती हैं कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे और बाद में कर नहीं पाए, ये एक डेंजरस ट्रेंड है, इसको रोकने की जरूरत है। बट इसको रोकने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप केंद्र को मत दो, इसको रोकने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप राज्यों को दो। फाइनेंस कमीशन को ये डायरेक्शन दिए जा सकते हैं। देखिए फाइनेंस कमीशन एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, तो फाइनेंस कमीशन एलोकेशन सजेस्ट करता है अलग अलग राज्यों को। तो जब फाइनेंस कमीशन एलोकेशन सजेस्ट कर रहा हो तो उस समय पे फाइनेंस कमीशन देखे कि अलग अलग राज्यों का क्या डेप्ट है, किस प्रकार से पिछले कई सालों में राज्यों ने पैसों का एलोकेशन किया है, कितने फ्री भी बांटे और उसके हिसाब से फाइनेंस कमीशन पैसों का एलोकेशन कर सकता है अलग अलग राज्यों को। तो केंद्र की सरकार को रिस्पॉन्सिबिलिटी ना देते हुए फ्रीबीज को रोकने की, राज्य की सरकारों के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी रहनी चाहिए।
ये कपिल सिब्बल साहब ने अपना व्यू पॉइंट दे दिया। हालाँकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की सरकार से भी बोला है, केंद्र के बिहाफ पे मिस्टर नटराज आए थे, इनसे भी बोला गया है कि भाई आप केंद्र की सरकार का व्यू पॉइंट सबमिट करिए। अगली हियरिंग तीन अगस्त को है। जो पिटिशनर है वो है बीजेपी लीडर और लॉयर अश्विनी कुमार उपाध्याय। इन्होंने बोला है कि अलग अलग राज्य की सरकारें जो फ्रीबीज प्रॉमिस करती है ना, ये एक प्रकार की ब्राइब है, घूस है कि हम तुमको घूस देना तुम हमको वोट दो। ये सही नहीं है। ये चेक करना बहुत जरूरी है कि अलग अलग राज्य की सरकार के पास इतना पैसा है भी कि नहीं है कि वो ओवरऑल इतने फ्रीबीज प्रॉमिस कर सकें। फ्री और फेयर इलेक्शंस के लिए जरूरी है। उपाध्याय साहब का बोलना है कि इंडिया का टोटल उधार है सत्तर लाख करोड़ राज्यों का। इंडिया में जो राज्य है उन्होंने सत्तर लाख करोड़ का उधार ले रखा है। अगर हमने फ्रीबी बांटने की जो टेंडेंसी उधार लेके इसको अरेस्ट नहीं किया तो हम भी श्रीलंका बन सकते हैं आगे आने वाले समय में। इसलिए ओवरऑल वो पॉलिटिकल पार्टीज जो कि फ्रीबी प्रॉमिस करती हैं उनके लाइसेंस को रद्द कर देना चाहिए इलेक्शन कमीशन के द्वारा। मतलब उन पॉलिटिकल पार्टीज को आप डी रजिस्टर करवा दो, ये बोला अश्विनी उपाध्याय साहब ने, अपना व्यू पॉइंट दिया। इलेक्शन कमीशन ने बोला साहब ये नहीं हो सकता, हम ओवरऑल किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को डी रजिस्टर तब करते हैं जब वो पॉलिटिकल पार्टी फ्रॉड या फॉर्जरी से अपने आप को रजिस्टर करके बैठी है या कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को नहीं मान रही। कहीं पे भी प्रोविजंस में ये नहीं लिखा है कि पॉलिटिकल पार्टी अगर फ्री भी बांटेगी तो उसको डी रजिस्टर किया जा सकता है। तो हम इसके बेसिस पे डी रजिस्टर नहीं कर सकते, या तो आप अमेंडमेंट करो, हमारे इलेक्शन कमीशन को और एक्स्ट्रा ताकत दो तो हम जरूर कुछ कर सकते हैं। अभी के नियम कानूनों में हम ऐसा नहीं कर सकते। फिर नेक्स्ट, चालीस लोग जिंदगी के लिए लड़ रहे हैं, ओवरऑल छत्तीस लोग की मौत हो चुकी है गुजरात के बोटाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर। छत्तीस लोग की यहाँ मौत हुई है। बोटाद भावनगर में अगर आप देखो तो अलग अलग हॉस्पिटल में चालीस लोग एडमिट है, अपनी जिंदगी के लिए लड़ रहे हैं। सबसे खतरनाक स्पूरियस लिक्वर की ट्रेजेडी है गुजरात में पिछले दस सालों में। ओके, अब ओवरऑल यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन हो रहा है। सुनने में कुछ ऐसा आया है कि मीथेनॉल को पानी के साथ मिक्स करके बीस बीस रुपए के पाउचों में यहाँ पे बेचा गया और लोग इतने लालायित थे दारू पीने के लिए कि उन्होंने खरीद भी लिया। छह लोगों को यहाँ पे गिरफ्तार किया गया है। जो लोग भी ओवरऑल ट्रेजेडी के रिस्पॉन्सिबल हैं उसको section 302 murder, section 328 causing hurt by poison, section 120 B criminal conspiracy के अंदर चार्ज किया जा रहा है। जो लोग यहाँ पे मरे हैं उनके ब्लड सैंपल से पता चला है कि हाँ भाई ओवरऑल मीथेनॉल उनके ब्लड सैंपल में मिला हुआ है। देखिए ओवरऑल अल्कोहलिक बेवरेजेस को बनाने के लिए जो लिक्विड यूज होता है वो होता है इथेनॉल। मीथेनॉल एक्चुअली में एक इंडस्ट्रियल लिक्विड होता है, it is not fit for consumption. Okay, methanol से इथेनॉल बनाया जा सकता है प्रोसेसिंग करके, बट अगर आप मीथेनॉल सीधे पी लोगे तो भैया 10 एमएल में आप ब्लाइंड हो सकते हो, 30 एमएल में आपकी मृत्यु हो सकती है। It is toxic to humans. तो अभी के लिए एक एफआईआर सबमिटेड है बरवाला पुलिस स्टेशन बोटाद में, ठीक है ना। ऐसा बताया जा रहा है कि अलग अलग जगहों पे रोजीड़, रनपाड़ी, चंदरवा, देवगना, चौकड़ी, बहुत सारे और विलेजेस में भी यहाँ पे ये फेक दारू बेची गई है। तो अब तक इस खबर के बाद ऑब्वियसली बात है जिसके बाद फेक दारू होगी उसकी खबर मिल गई होगी तो शायद नहीं पियेंगे, बट इस प्रकार के ट्रेजेडीज को रोकना जरूरी है।
फिर अगली news GS paper two three space international relations, Russia ने बोला है कि हम 2024 के बाद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को छोड़ देंगे। अभी के लिए देखा जाए तो जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है इसको कंबाइंड तरीके से चलाया जाता है through the space agencies of Russia, US, Russia की रॉसकॉस्मोस, यूएस की नासा, जापान की जाक्सा, कैनेडियन स्पेस एजेंसीज और यूरोप की स्पेस एजेंसी। तो इतनी स्पेस एजेंसीज मिलकर नासा को ऑपरेट करती हैं। वैसे तो यह बोला गया है कि 2030 तक इंटरनेशनल, सॉरी आईएसएस को ऑपरेट करती है इंटरनेशनल। वैसे तो बोला गया 2030 तक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन चलाया जाएगा, बट रशिया ने बोला है कि हम 2024 के बाद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन छोड़ देंगे और हम अपना खुद का स्पेस स्टेशन बनाएँगे। अभी के लिए रॉसकॉस्मोस जो कि रशिया की स्पेस एजेंसी है, वहाँ से ये स्टेटमेंट निकल के आ रहा है। तो Russia will reach leave international space station after 2024। International space station की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, तब से लेके अब तक 22 साल हो चुके हैं, लगभग उससे ज्यादा हो चुके हैं, और ओवरऑल ये परमानेंटली हैबिटेबल है। जीरो ग्रेविटी में यहाँ पे कुछ साइंटिस्ट को स्टेशन करके रखा गया है और ओवरऑल वो फ्यूचर स्पेस जर्नी के लिए यहाँ पे कह सकते हैं कि एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। Earth science, biology, biotechnology, astronomy, microgravity, meteorology, physics, इन सब में ओवरऑल यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स लगातार होते रहते हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के अंदर। अभी के लिए तीन रशियंस, तीन अमेरिकन और एक इटालियन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। ये 400 किलोमीटर की ऊंचाई पे अर्थ से चक्कर काट रहा है किसके? पृथ्वी के, जीरो ग्रेविटी में। ठीक है, तो ये हमने एक न्यूज देखी, रशिया 2024 में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन छोड़ देगा। फिर अगला, IMF cuts outlook for global growth, flags recession risk. GS paper two three important international institutions और ग्लोबल इकोनॉमी में न्यूज काम आएगी। भाई यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना में तगड़ी महँगाई आने वाली है और स्लो डाउन आने वाला है, तो एक प्रकार का रिसेशन आ सकता है। स्लो डाउन मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ रुकने वाली है। तो चूँकि यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना जो कि दुनिया की दो सबसे बड़ी इकोनॉमीज है, यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ रुकेगी, इन्फ्लेशन आएगा, तो आगे आने वाले समय में रिसेशन भी आ सकता है। तो इस अप्रैल के बाद ये जो ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक निकल के आया आईएमएफ का, ये पॉजिटिव नहीं है। देखिए लेटेस्ट जो आउटपुट है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का, उसने बोला है कि 2022 में ग्लोबल जीडीपी केवल 3.2 परसेंट बढ़ेगी। पहले ये एस्टिमेट था 3.6 परसेंट, अप्रैल 2022 में अब 3.2 परसेंट पे आ गया। पिछले साल से तो ये आधा हो चुका है। पिछले साल जितनी ग्रोथ हुई थी ग्लोबली उससे आधा हो चुकी है इस बार की ग्रोथ। पिछले बार तो लगभग साढ़े छह परसेंट की ग्रोथ हुई थी। अच्छा, 2021 में जो ग्रोथ हुई थी वो टेंटेटिव रिकवरी थी, क्योंकि 2020 में पूरी दुनिया बंद थी तो 2021 में थोड़ी ग्रोथ देखने को मिली, लेकिन 2022 में फिर से सारा रायता फैल गया। क्यों? एक तो ये यूक्रेन क्राइसिस है, ऊपर दुनिया भर के मार्केट में फूड के, एनर्जी के, कमोडिटी के प्राइसेस बढ़ चुके हैं, फिर इंटरेस्ट रेट भी बढ़ा रही है अलग अलग सरकारें, अलग अलग सेंट्रल बैंक्स, जैसे कि फेडरल रिजर्व ऑफ यूएसए अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा है।
तो इसके चलते जो ग्रोथ प्रोजेक्शंस है वो रुक गई है, क्योंकि दुनिया भर की कंट्रीज का इस बात पर फोकस आ गया इन्फ्लेशन को कंट्रोल करो, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करोगे तो ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स आपके सफर करेंगे। इंडिया की ग्रोथ रेट भी यहाँ पे सफर कर रही है। देखा जाए तो पहले आईएमएफ का आप कह लो जो एक्सपेक्टेशन थी इंडिया से कि 8.2 या 8.1 परसेंट की ग्रोथ होगी 2022 में, लेकिन अब ऐसा बता रही है आईएमएफ की रिपोर्ट कि केवल इंडिया 7.4 परसेंट ग्रो करेगा। सऊदी अरेबिया जो सबसे तेज ग्रोथ है वो सऊदी अरेबिया की है 7.6 परसेंट और उसके बाद इंडिया की है 7.4 परसेंट। 2023 फिस्कल ईयर में इंडिया की ग्रोथ हो जाएगी इकोनॉमी की 6.1 परसेंट, ऐसा बताया जा रहा है। देखिए रिसेंटली ही चाइना और पाकिस्तान ने मिलके ये अनाउंस किया था कि भाई चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, इस कॉरिडोर के बारे में अगर आप बात करो तो कुछ इस प्रकार से निकलता है ये। जो जिनजियांग प्रोविंस है चाइना की, वहाँ से ये शुरू होगा और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होता हुआ निकल रहा है। अब ऑब्वियस सी बात है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर हमारा है। अगर ये हमारे पास होता तो चाइना पाकिस्तान का सीधा सीधा बॉर्डर ही बहुत थोड़ा सा लगता, इतना सा लगता, तो काफी प्रॉब्लम हो जाती चाइना पाकिस्तान को एक साथ ट्रेड करने में। लेकिन कुछ पास्ट गलतियों के चलते ओवरऑल पीओके हमारे पास से चला गया। अब चूँकि पीओके हमारे पास नहीं है तो इस पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में चाइना पाकिस्तान एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए और बाहर की कंट्रीज को इन्वाइट कर रहे हैं कि भाई आओ हमारे साथ इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो। अब इंडिया ने जैसे इस रिपोर्ट को पढ़ा, इंडिया ने क्रिटिसाइज किया, बोला भाई ये नहीं हो सकता। एक तो ये जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है ये प्रोजेक्ट ही इलीगल है, और उसके बावजूद आप यहाँ पे थर्ड पार्टी को इन्वाइट करोगे तो ये इंडिया की सोवरेनिटी को वॉयलेट करता है, इंडिया की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को वॉयलेट करता है। ये इलाका पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई किया, ये इलाका एक्चुअली में इंडिया का है। तो इस बात को लेके पाकिस्तान और चाइनीज ऑफिशियल्स ने 21 जुलाई को जो joint working group of international cooperation and coordination under CPEC में थर्ड पार्टीज को इन्वाइट करने की बात की ना, इसके अगेंस्ट बोल रहा है इंडिया। एक्चुअली में तालिबान ने यहाँ पे इंटरेस्ट दिखाया है सीपीईसी को ज्वाइन करने के लिए। इंडिया ने साफ साफ बोला है कि जो भी थर्ड पार्टी यहाँ पे ज्वाइन करेगी वो इलीगल होगा, इलेजिटिमेट होगा, अनएक्सेप्टेबल होगा और इंडिया इसके लिए एक्शन लेगा। 3000 किलोमीटर लंबा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है सीपीसीई के अंदर। जिनजियांग की उइगुर ऑटोनॉमस रीजन को ग्वादर पोर्ट, जो कि बलूचिस्तान प्रोविंस में पाकिस्तान में, उसके साथ जोड़ता है। तो यहाँ पे पाकिस्तान में हाईवेज, रेलवेज, पाइपलाइंस बनाने के लिए चाइना पैसा देगा, ठीक है ना, और पाकिस्तान को अपने डेब्ट ट्रैप में फंसा लेगा, प्लस इंडियन ओशन का भी एक्सेस पा जाएगा। फिर भाई rare flight of Atlantic's light mantled albatross to Tamil Nadu intrigues researchers. यहाँ पे भाई देखो क्या बताया गया, ये जो रामेश्वरम है और इसके जो एडजॉइनिंग आइलेट्स हैं, Gulf of Mannar marine national park है, एडम ब्रिज है, राम सेतु है, इनका एक यूनिक मैरीन इकोसिस्टम है। दुनिया भर से जो चिड़ियाएँ हैं, जो बर्ड्स हैं, वो अपने माइग्रेटरी रूट्स में यहाँ पे आके रुकती हैं। अब अपने आप में सबसे खतरनाक बात यह हुई कि एशिया में पहली बात लाइट मेंटल्ड एल्बेट्रॉस पाई गई, जिसको फोबेट्रिया पेल्पेब्रेड बोलते हो आप।
ये एक्चुअली में एंटार्क्टिक सीज में कॉमन है। और एंटार्क्टिका कहाँ है भाई? आपको पता ही है पूरा का हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इंडियन ओशन को फिर साउदर्न मतलब कैसे साउथ इंडियन ओशन को पास करते हो, पीछे साउदर्न ओशन में फिर जाके आप कहीं एंटार्क्टिका पहुंचोगे। तो अगर ये इंडिया है, नीचे यहाँ पे इक्वेटर है, ये नॉर्थ इंडियन ओशन, फिर नीचे साउथ इंडियन ओशन, फिर नीचे साउदर्न ओशन, फिर यहाँ कहीं जाके अंटार्कटिका है नीचे। तो यहाँ से इतनी दूर आ गई आपकी ये बर्ड। तो ओवरऑल इतनी लंबी फ्लाइट इस बर्ड ने करी और यहाँ पहुँची। तो जो रिसर्चर्स हैं वो थोड़ा आश्चर्यचकित है कि यार इतनी लंबी डिस्टेंस से ये बर्ड यहाँ कैसे पहुँच गई। अगर देखा जाए तो ये पहला एशियन रिकॉर्ड है लाइट मेंटल एल्बेट्रॉस फोबेट्रिया पल्बेट्रा का एशिया में पहुँचने का, और ये रामेश्वरम आइलैंड तमिलनाडु में पहुँची। और ये जो पूरी की पूरी स्टडी है ये जर्नल ऑफ थ्रीटेंड टैक्सा में छपी हुई है। तो ये सरप्राइजिंग ट्रांस कॉन्टिनेंटल टूर है अंटार्कटिक सी बर्ड का। ठीक है भाई, पाक बे में पाई गई है गल्फ ऑफ मन्नार के पास। इससे सबसे पास जो ये बर्ड पहले पाई गई थी वो 5000 किलोमीटर, मतलब रामेश्वरम से सबसे पास अगर बर्ड पहले कहीं पाई गई है तो यहाँ से 5000 किलोमीटर दूर पाई गई है। तो अपने आप में एशिया में पहली बार पाई गई। अब प्रोबेबल रीजन क्या बताया जा रहा है इस एल्बेट्रॉस बर्ड का रामेश्वरम पहुँचने में, तो ये बताया जा रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग के चलते विंड पैटर्न्स बदल रहे हैं, उसके चलते एटमॉस्फेरिक प्रेशर में चेंजेस आ रहे हैं, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर में चेंजेस आ रहे हैं, और टेम्परेचर प्रेशर और विंड डायरेक्शन के हिसाब से जो बर्ड्स हैं ये उड़ा करती हैं। तो ओवरऑल उसके चलते शायद ये बर्ड आपकी रामेश्वरम में पहुँच गई। तो छोटे मोटे टेम्परेचर और विंड पैटर्न में चेंजेस के चलते भी जो बर्ड्स हैं वो ओवरऑल एक अलग डायरेक्शन ले सकती हैं, और साउदर्न ओशन से अलग डायरेक्शन लेते हुए ये बर्ड कहाँ पहुँच गई, नॉर्दर्न इंडियन ओशन को क्रॉस करते हुए इंडिया पहुँच गई। ये बर्ड बहुत से सब अंटार्कटिक आइलैंड्स जैसे कि Macquarie islands, Heard islands, McDonald's island, South Georgia islands, Prince Edward Island में पाई जाती है। समझ गए, ये नियर थ्रेटेंड स्पीशीज है। Indian Union for Conservation of Nature के द्वारा लाइट मेंटल एल्बेट्रॉस की वर्ल्ड वाइड पॉपुलेशन 21,600 ब्रीडिंग पेयर्स 1998 के एक एस्टिमेट के हिसाब से। फिर next, right to health for all, Rajya Sabha के रिप्लाई देते वक्त यहाँ पे ये बोला गया। देखिए, नेशनल हेल्थ पॉलिसी बताई गई थी 2017 में, इसके अंदर हेल्थ फॉर ऑल का नारा दिया गया था, मतलब good quality health care services हम प्रोवाइड करेंगे सबको, हेल्थ केयर इक्विटी लेके आएँगे, हेल्थ केयर डिलीवरी में जो कॉस्ट है उसको यहाँ पे कम करेंगे, highest possible level of health और वेलबींग हम लोगों के लिए यहाँ पे इंश्योर करेंगे, एक प्रिवेंटिव और प्रोमोटिव हेल्थ केयर ओरिएंटेशन को यहाँ पे लेके आएँगे वगैरह वगैरह। तो ये जो पर्टिकुलर पॉलिसी थी राइट टू हेल्थ, ये कौन से की प्रिंसिपल्स के चारों तरफ घूमती थी? Equity, affordability, universality, patient centeredness and quality of care, accountability, pluralism and decentralization, inclusive partnerships.
तो बेसिकली राइट टू हेल्थ के लिए सरकार क्या क्या कर रही है, सरकार से सवाल पूछा गया तो सरकार के रिप्रेजेंटेटिव्स राज्यसभा में जवाब दे रहे हैं। केंद्र की सरकार का बोलना है कि हमने राइट टू हेल्थ को इंश्योर करने के लिए बहुत से इनिशिएटिव्स लिए हैं, ठीक है ना, जैसे कि नेशनल रूरल हेल्थ मिशन, फिर national urban health mission, okay, फिर नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर फाइनेंशियल और टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है हर अलग-अलग स्टेट्स को, यूनियन टेरिटरीज को, ताकि ये स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज अपने लोगों को क्वालिटी और अफोर्डेबल हेल्थ केयर दे सके। वैसे मैं आपको बता दूँ, हेल्थ केयर एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे स्टेट्स का काम है, बट पीछे से ओवरऑल केंद्र की सरकार की तरफ से भी समय-समय पे राज्य की सरकारों को मदद मिलती है। तो ये जो नेशनल हेल्थ मिशन है, ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की इंप्रूवमेंट की बात करता है, एडिक्वेट ह्यूमन रिसोर्सेज अवेलेबल हो मैन हेल्थ फैसिलिटीज में, क्वालिटी हेल्थ केयर की अवेलेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी हो यहाँ पे, ताकि रूरल इलाकों में भी जो अंडर सर्व्ड और मार्जिनलाइज्ड इलाके हैं, एरियाज हैं, वहाँ पे भी मदद पहुँच सके। गवर्नमेंट ने चार मिशन मोड प्रोजेक्ट्स भी लॉन्च किए। एक है P M A B H I M, Pradhan Mantri Ayush Bharat health infrastructure mission, फिर एक है Ayushman Bharat health and wellness centre A B H W C, फिर एक है P M G A Y Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, फिर एक है A B D M Ayushman Bharat digital mission. तो ये जो पीएम अभिम है, इसके थ्रू क्या है, कैपेसिटीज को डेवलप किया जा रहा है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी हेल्थ केयर में। ओके, नेशनल इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन किया जा रहा है, नए इंस्टीट्यूशन बनाए जा रहे हैं न्यू और इमर्जिंग डिजीज को टैकल करने के लिए। ये जो पीएम अभिम स्कीम है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, इसका आउटले था चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ का। फिर ये जो Ayushman Bharat health and wellness centre है, comprehensive primary health care by strengthening sub health centres है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स है, इस स्कीम को भी फैसिलिटेट किया गया है, ठीक है। फिर ये जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं, ये प्रिवेंटिव, प्रमोटिव, रिहेबिलिटेटिव और क्यूरेटिव केयर प्रोवाइड करते हैं reproductive child health care services में, कम्युनिकेबल डिजीज में, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज में और दूसरे हेल्थ इश्यूज में। ये जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है ना, ये हेल्थ केयर प्रोवाइड करता है हर साल पाँच लाख रुपए पर फैमिली पर ईयर को, दस दशमलव चौहत्तर करोड़ पुअर और वल्नरेबल फैमिलीज को। हालाँकि मैं बता दूँ कि इस पाँच लाख की कवरेज का भले गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया, छोटी छोटी बीमारियों के लिए भी लोग जब गए हॉस्पिटल्स के पास तो हॉस्पिटल ने ओवरऑल, प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी यहाँ पे एनरोल किए गए थे ना, तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने यहाँ पे फर्जी बिल बना के इस पाँच लाख के इंश्योरेंस का गलत प्रकार से इस्तेमाल किया। तो ओवरऑल फर्जीवाड़े की भी खबरें इस प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से निकल के आई थी। बट ओवरऑल धीरे धीरे करके सिस्टम क्लीन होता है, तो कहीं ना कहीं इस प्रकार के प्रोग्राम्स के थ्रू सरकार लोगों के लिए काम कर रही है। अब वो प्रोग्राम्स ग्राउंड लेवल पे किस प्रकार से परफॉर्म कर रहे हैं वो एक अलग बात है। फिर भाई अंडर सर्व्ड रीजन्स में काम करने के लिए डॉक्टर्स की कमी ना हो, इसलिए डॉक्टर्स के रिक्रूटमेंट को भी बढ़ाया गया। जो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे डॉक्टर्स की सीटें थी वो 2014 में थी 51,348, ये हो चुकी हैं अब तक 91,927। तो 79% अंडर ग्रेजुएट लेवल पे डॉक्टर्स की सीटें बढ़ाई गई हैं। और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे डॉक्टर्स थे 2014 से पहले 31,185, जो कि अब हो चुके हैं 60,202। तो 93% सीटें पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स की बढ़ाई गई हैं। फिर अगर देखा जाए तो नए 22 एम्स खोले जा रहे हैं, 75 प्रोजेक्ट्स ऐसे चलाए जा रहे हैं जिसमें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस को अपग्रेड किया जा रहा है under P M S S F I schemes.
नए मेडिकल कॉलेजेस का एस्टेब्लिशमेंट हो रहा है। एक सौ सत्तावन नए मेडिकल कॉलेजेस को यहाँ पे अप्रूव किया गया है, जो कि अगले तीन फेजेस में बनाए जाएँगे, अगले पाँच से दस सालों में बनाए जाएँगे। तो नंबर ऑफ़ हॉस्पिटल्स को बढ़ाने के लिए, नंबर ऑफ़ हेल्थ फैसिलिटीज़ को बढ़ाने के लिए भी सरकार यहाँ पे स्टेप ले रही है। फिर ओवरऑल हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए आयुष सिस्टम, आयुर्वेदा, यूनानी, ठीक है ना, सिद्ध, होम्योपैथी, योग, इसको भी यहाँ पे प्रमोट किया जा रहा है। तो जो नेशनल आयुष मिशन है, इसको अलग अलग राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में development and promotion of AYUSH systems के लिए इंप्लीमेंट किया जा रहा है। साढ़े बारह हज़ार आयुष हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स को खोला गया है नेशनल आयुष मिशन के अंदर। ठीक है भाई। फिर नेक्स्ट जीएस पेपर टू और पॉपुलेशन एंड एसोसिएटेड इश्यूज़ से रिलेटेड ये जो पर्टिकुलर फैक्ट है आपको काम आएगा कि average life expectancy at birth 20 साल से बढ़ गया। देखिए एक लेटेस्ट रिपोर्ट आई है जिसका टाइटल है sample registration system based abridged life table 2015-19। तो sample registration system based abridged life table 2015-19 इसको पब्लिश किया गया है office of the registrar general and census commissioner government of India के द्वारा। इनका यह बोलना है कि इंडिया के अंदर 1970-75 में लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी 49.7, 50 से भी कम, जो कि 2015 से 19 की ड्यूरेशन में पहुँच चुकी है 69.7, मतलब 20 साल की life expectancy at birth India के अंदर बढ़ गई। इस पर्टिकुलर एसआरएस रिपोर्ट 2019 जिसको पब्लिश किया गया है office of the registrar general and census commissioner government of India के द्वारा, इसने यह बताया है कि चाइल्ड मोर्टेलिटी भी कम हुई है। ओवरऑल अंडर फाइव जो मोर्टेलिटी रेट था ना, वो 2014 में था 45 पर वन लाइफ बर्थ, 1000 लाइफ बर्थ, मतलब 1000 लाइफ बर्थ में 45 लोगों की मृत्यु हो जाती थी, बच्चों की मृत्यु हो जाती थी जब तक वो पाँच साल के होते थे उससे पहले। ये नंबर आ चुका है 35 पे 2019 तक, मतलब 35 हो चुका है नंबर पर हजार लाइव बर्थ पे पाँच साल से पहले बच्चे की मृत्यु होगी वो पर हजार पे 35 बच्चों की। ये नंबर पाँच साल पहले 45 था, तो कहीं ना कहीं हम इंप्रूवमेंट कर रहे हैं और इंप्रूवमेंट की यहाँ पे जरूरत है। फिर ministry of health and family welfare government of India अलग अलग राज्यों को, यूनियन टेरिटरीज को रिप्रोडक्टिव मैटरनल न्यूबॉर्न और चाइल्ड के रिस्पेक्ट में सपोर्ट प्रोवाइड करता है समय समय पे, पैसों का भी और ओवरऑल एडवाइजरी सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाती हैं। फिर एक एडोलेसेंट हेल्थ और न्यूट्रिशन स्ट्रेटजी लाई गई है नेशनल हेल्थ मिशन के अंदर। ओके, इसको अलग अलग स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता था। अलग अलग स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के अपना अपना एनुअल प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन प्लान होता है, जिसको समय समय पे ऑडिट करती है केंद्र की सरकार। फिर और कुछ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रोग्राम चलाए हैं, जैसे कि मदर्स एब्सोल्यूट अफेक्शन प्रोग्राम, फिर social awareness and action to neutralise pneumonia successfully, ये वाला प्रोग्राम, फिर यूआईपी यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, फिर आरबीएसके राष्ट्र बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम, फिर एनआरसी न्यूट्रिशन रिहेबिलिटेशन सेंटर्स, फिर D two centres, D two initiative, defeat diarrhoea initiative, intensified diarrhoea control fortnight, फिर एएमबी एनीमिया मुक्त भारत। इस प्रकार की बहुत सी स्ट्रेटजीज केंद्र की सरकार ने चलाई हैं ओवरऑल हेल्थ के पैरामीटर्स को इंप्रूव करने के लिए, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ को बढ़ाने के लिए, और वो तब बढ़ाई जा सकती है जब मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट और ओवरऑल चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट इन दोनों को कम किया जाए।
फिर अगली न्यूज़ है GS paper two population associated issues schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act 1989। तो भैया schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act ये 1989 से फोर्स में आया। इसके लिए भाई नियम कानून बनाए गए 1995 में, ताकि ओवरऑल इस 1989 के एक्ट के प्रोविजंस को इंप्लीमेंट किया जा सके। आपको पता होना चाहिए किसी भी एक्ट को बनाने के बाद रूल्स बनाने, जैसे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, अब ये एक्ट तो बन चुका है, कितना बवाल हुआ उसके ऊपर, लेकिन अब तक उसके रूल्स नहीं बने, इसलिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आज तक लागू नहीं हो पाया। भले एक्ट पारित हो गया बट रूल नहीं आया। तो किसी भी एक्ट को पारित करने के बाद उसके रूल लाना जरूरी है उसको ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करने के लिए। तो section 21 clause 2 of the schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities act और rule 3 clause 1 sub clause A of the POA rules 1995, ये क्या बोलते हैं, किस प्रकार से डिलीनेशन करना है आपको आइडेंटिफाइड एरियाज का जो कि एट्रोसिटी प्रोन है, जहां पे एससी एसटी के मेंबर्स के ऊपर अलग अलग प्रकार का अत्याचार होता है, उनके ऊपर एट्रोसिटीज की जाती है, कैसे उनकी सेफ्टी को इंश्योर किया जाए। ओवरऑल एट्रोसिटीज प्रोन एरिया को in particular rule 3 clause 1 sub clause 1 of the POA rules 1991 के अंदर आइडेंटिफाई किया जाएगा और वहां पे ग्राउंड लेवल पे इंटरवेंशन करके इनके खिलाफ एट्रोसिटीज को रोका जाएगा। फिर नेक्स्ट है rule 8 of the schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities rules 1995। इसके अंदर स्टेट गवर्नमेंट एक एससी एसटी प्रोटेक्शन सेल बनाएगी स्टेट हेडक्वार्टर्स में, जिसका चार्ज होगा डीजीपी, एडीजीपी और या फिर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के लेवल के हाथ में। फिर आप समझिए जो एससी एसटी प्रोटेक्शन सेल्स हैं जो कि रूल 8 में बनाई गई है 1995 के रूल्स के हिसाब से, ये बनाई गई हैं आंध्र प्रदेश में, आसाम में, बिहार में, छत्तीसगढ़ में, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, आप पढ़ सकते हो। तो overall rule 8 of the schedule caste and schedule tribes prevention of atrocities rule 1995 के अंदर पूरे देश के अलग अलग इलाकों में एससी एसटी प्रोटेक्शन सेल्स बनाई गई हैं। इसके साथ साथ भाई national helpline against atrocities बनाई गई है, एनएचएए। तो भाई members of schedule caste and schedule tribes के लिए national helpline against atrocities बनाई गई है department of social justice and empowerment के द्वारा। तो आप टोल फ्री नंबर है डायल कर सकते हैं 14566, और कहीं पे भी अगर शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स के अगेंस्ट अत्याचार हो रहा है, अगर आप हो शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब आपके अगेंस्ट अत्याचार आप रिपोर्ट कर सकते हो। अगर आप नहीं हो और आप देख रहे हो कि कहीं पे भी एससी एसटी किसी कम्युनिटी के पर्सन के अगेंस्ट अत्याचार हो रहा है तो आप रिपोर्ट कर सकते हो हेल्पलाइन पे, और प्रिवेंटिव स्टेप्स यहाँ पे लिए जाएंगे। ठीक है भाई, तो ये सब बातें बताई जा रही है। तो जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है पीसीआर एक्ट 1955 को और फिर schedule caste schedule tribes act 1989 को इंप्लीमेंट करने के लिए, ये ओवरऑल अगर आप देखो तो इसको इंप्लीमेंट करने के लिए केंद्र की सरकार भी स्टेप्स लेती है, राज्य की सरकार भी स्टेप्स लेती है। केंद्र की सरकार समय समय पर राज्यों को इन्फोर्समेंट के लिए रिसोर्सेज प्रोवाइड करती है, जुडिशियल मशीनरी यहाँ पे बना के रखी गई है, एससी एसटी प्रोटेक्शन सेल्स बना के रखे गए, कुछ स्पेशल पुलिस स्टेशन बना के रखे गए। जो इंटरकास्ट मैरिजेज होती है उनको यहाँ पे प्रमोट किया जाता है, अवेयरनेस जनरेशन की जाती है, ठीक है ना, लीगल एड के बारे में यहाँ पे बात की जाती है, वगैरह वगैरह।
इसके साथ साथ यहाँ पे एक और पॉइंट पे आपका ध्यान लाया गया कि पुलिस और पब्लिक ऑर्डर, ये स्टेट के सब्जेक्ट है सेवन शेड्यूल के अंदर। इसलिए एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे S C S T act 1989 का प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंटेशन हो, ये राज्य की सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यूनियन टेरिटरी की सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फिर भी समय समय पे केंद्र की सरकार एडवाइजरी इशू करती है ताकि पीओए एक्ट और 1995 के रूल्स को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट किया जाए। फिर ministry of women and child development ने वन स्टॉप सेंटर बना रखे हैं, वुमेन हेल्पलाइंस को पूरे देश में ओवरऑल यूनिवर्सलाइज किया है, एक सब स्कीम बना रखी संबल नाम की और एक शक्ति सदन नाम की। ओके, ये दोनों ही स्कीमें समर्थ सब स्कीम के अंदर आती हैं, अम्ब्रेला स्कीम मिशन शक्ति के अंदर। तो ओवरऑल एक प्रकार का आपको यहाँ पे रिवीजन हो रहा है। ये जो राज्यसभा और लोकसभा की क्वेश्चन आंसरिंग होती है ना, उससे यहाँ पे एक रिवीजन टाइप का हो रहा है। फिर जो वन स्टॉप सेंटर्स बनाए गए हैं S C S T prevention act के अंदर, ये सखी सेंटर्स कहे जाते हैं। एक अप्रैल 2015 से बनाए गए। ओवरऑल ये जो वुमेन है जो कि वायलेंस से अफेक्टेड है प्राइवेट स्पेसेस में, पब्लिक स्पेसेस में, उनको ये मदद देते हैं वन स्टॉप सेंटर्स। तो one stop centre, Sakhi centres women के डेवलपमेंट के लिए बनाए गए हैं minister of women and child development के द्वारा। तो इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर चाहे पब्लिक स्पेस हो चाहे प्राइवेट स्पेस हो, वहां पे जिस प्रकार की भी मदद की जरूरत है वुमेन को, police, medical, legal aid, counselling, psychological support, ये सब प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है भाई। फिर वुमेन हेल्पलाइन को यहाँ पे यूनिवर्सलाइज किया गया है एक अप्रैल 2015 से, ताकि 24 घंटे के बेसिस पे इमरजेंसी और नॉन इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्रोवाइड किया जा सके वुमेन को। एक toll free 24 hours telecom services भी यहाँ पे चलाई गई है, जिसमें 181 शॉर्ट कोड है। वुमेन यहाँ पे फोन कर सकती हैं, मदद मांग सकती हैं, कुछ भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे ले सकती हैं। 70 लाख कॉल्स यहाँ पे रजिस्टर हो चुकी हैं एग्रीड वुमेन के द्वारा। फिर शक्ति सदन कंपोनेंट क्या करता है, अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस में जो वुमेन विक्टिम्स है उनको इंस्टीट्यूशन सपोर्ट प्रोवाइड करता है, रिहेबिलिटेशन के लिए रहने की जगह, पीने के लिए पानी, खाने के लिए खाना, पहनने के लिए कपड़े, ये सब प्रोवाइड किए जाते हैं। तो भैया Current Affairs खत्म है, डेली एडिटोरियल के ऊपर आ जाते हैं। पहला article whose GDP is it anyway, ये मैंने वैसे भी आपके साथ डिस्कस नहीं किया है, कुछ बहुत स्पेसिफिक नहीं मिला है, बहुत से पॉइंट्स में पहले डिस्कस कर चुका हूं। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये है US search for a new role in West Asia. देखिए अभी रिसेंटली यूएस के president Joe Biden West Asia के विजिट पे गए। पहले तो ये इसराइल गए, इसराइल में इनको ऑनर किया गया प्रेसिडेंट मेडल ऑफ ऑनर के द्वारा। उसके बाद ये गए सऊदी अरेबिया में। अब सऊदी अरेबिया के जो लीडर हैं मोहम्मद बिन सलमान, उसके अगेंस्ट काफी कुछ जो बाइडन पहले बोल चुके थे, तो थोड़ा सा कोल्ड शोल्डर था, फिस्टी बम टाइप का था। ठीक है, फॉर्मली दोनों लीडर्स एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं, बट अंदर से बन नहीं रही, कुछ इस प्रकार की चीजें दिख रही थी। क्योंकि देखिए जब जमाल खशोगी का मर्डर हुआ था 2018 में, तो मोहम्मद बिन सलमान ने मर्डर करवाया था, ये ओपनली बोल दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने। और डोनाल्ड ट्रंप दुनिया भर में ह्यूमन राइट्स और डेमोक्रेसी की बात करते फिरा करते हैं। तो ओवरऑल जमाल खशोगी के अगेंस्ट आप अगर जमाल खशोगी के मैटर को लेकर सऊदी अरेबिया के अगेंस्ट आप बोल रहे हो, तो ऑब्वियसली बात है सऊदी अरेबिया से रिश्ते खराब हो जाएंगे। इनफैक्ट ये जो कांड हुआ था वो इस्तानबुल में हुआ था, टर्की तक ने सऊदी अरेबिया के साथ ओवरऑल मांडवली कर ली, जमाल खशोगी की इन्वेस्टिगेशन को सऊदी अरेबिया में ट्रांसफर कर दिया गया। ऑब्वियसली बात है यार, सऊदी अरेबिया का राजा है मोहम्मद बिन सलमान, के साथ कौन ही पंगा लेगा।
अब ओवरऑल यूएस को भी यहाँ पे मजबूरी अपनी समझ में आई है। वेस्ट एशिया की जो पॉलिसी है ना, इसमें यूएस को दो चैलेंजेस से गुजरना पड़ता है। पहला चैलेंज तो यह है इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट। जब भी वेस्ट एशिया गल्फ की पॉलिटिक्स में यूएस घुसता है तो जो सबसे पहला चैलेंज आता है यूएस सामने वो है इसराइल पैलेस्टीन का कॉन्फ्लिक्ट। दूसरा वाशिंगटन का ईरान के साथ गंदे रिश्ते होना। अभी चूँकि ईरान के साथ गंदे रिश्ते हैं तो ईरान के जो ओवरऑल अपोनेंट्स है उनके साथ दोस्ती बना के रखनी पड़ेगी, और उसमें एक आ जाता है Saudi Arabia. Plus Saudi Arabia की जो विजिट है मिस्टर बाइडन की, ये एक और कंटेक्स्ट में इंपॉर्टेंट हो जाती है रशिया यूक्रेन वॉर, और इस वॉर की वजह से होने वाली फूड और एनर्जी सिचुएशन। ठीक है भाई, 2019 में जो बाइडन ने प्रॉमिस किया था कि चूँकि Saudi Arabia democracy human rights को मारता है, जमाल खशोगी को मरवाया मोहम्मद बिन सलमान ने, इसलिए हम सऊदी अरेबिया से दूर रहेंगे। कई बार ओवरऑल ये यमन सिविल वॉर वाले मुद्दे को भी लेकर सऊदी अरेबिया के अगेंस्ट बोला जो बाइडन ने, लेकिन अब बाइडन की मजबूरी हो गई है यहाँ पे सऊदी अरेबिया के साथ एक प्रकार की मंडवली कर रहा। तो इसीलिए अब ओपनली यहाँ पे सऊदी अरेबिया के साथ मिल भी रहे हैं जो बाइडन, 5G technology और इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस में प्लान करने के लिए इंटरेस्टेड भी लग रहे हैं। ओवरऑल देखा जाए तो सऊदी अरेबिया का जो प्लान है इन्वेस्ट करने का in the US partnership for global infrastructure investment goal, इसको भी जो बाइडन अपना सपोर्ट दे रहे हैं। मतलब ओवरऑल स्ट्रेटेजिक कंसर्न्स के सामने जो बाइडन को अपना ही जो ह्यूमैनिटेरियन चेहरा था इसको थोड़ा दबाना पड़ गया, ठीक है ना। एक जो सबसे बड़ी डिमांड थी यहाँ पे यूएसए की सऊदी अरेबिया से कि आप अपने ऑयल प्रोडक्शन को बढ़ाओ, क्योंकि रशिया यूरोप को बड़ी क्वांटिटी में ऑयल दे नहीं रहा है, तो ऑयल का ग्लट चल रहा है मार्केट में। तो बाइडन कोशिश कर रहे हैं कि सऊदी अरेबिया से अगर एक्स्ट्रा ऑयल का प्रोडक्शन हो जाए तो मजा आ जाए, लेकिन अभी तक सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस ने कोई भी ऐसा पब्लिक कमिटमेंट किया नहीं है कि वो ऑयल प्रोडक्शन बढ़ाएँगे। हो सकता है आगे बढ़ा दें, पब्लिक कमिटमेंट नहीं किया। क्योंकि मैं बता दूँ कि सऊदी अरेबिया की रशिया के साथ थोड़ी बहुत बनती है, ऐसा नहीं है कि सऊदी अरेबिया की रशिया के साथ नहीं बनती है। जो थोड़े बहुत आप कह लो डिमांड्स थी आपकी मिस्टर बाइडन की कि भाई बायलेटरल रिलेशनशिप बढ़ाओ, इस शर्त पे बढ़ेगी ताकि पॉलिटिकल प्रिजनर्स, मतलब जो भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स जो भी, चूँकि आपको पता है कि सऊदी अरेबिया एक डिक्टेटर कंट्री है, मोहम्मद बिन सलमान एक डिक्टेटर है, तो जो भी इनके खिलाफ बोलता है उनको उठा के जेल में बंद कर दिया जाता है। तो पॉलिटिकल अपोजिशन को सऊदी अरेबिया में दबाया जाता है, सब जानते हैं। तो चूँकि बाइडन डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करते हैं दुनिया की सबसे पुरानी, तो बाइडन क्या करना है कि अपने पॉलिटिकल अपोजिशन करने वाले लोगों को जेल से छोड़ दो। ये हमेशा से डिमांड करते थे बाइडन। फिर बाइडन बोलते थे कि ट्रेवल रिस्ट्रिक्शंस को ईज करो उन लोगों के लिए जो दोनों कंट्रीज की सिटीजनशिप होल्ड करते हैं, यूएस की भी सऊदी अरेबिया की। हालाँकि सऊदी अरेबिया के सामने अभी बहुत ज्यादा शर्तें बाइडन ने नहीं रखी हैं। बाइडन एक्चुअली में यहाँ पे यमन की क्राइसिस को लेके, यूक्रेन की क्राइसिस को लेके और ऑयल ग्लट की क्राइसिस को लेके सऊदी अरेबिया के साथ इंगेज करने के मूड में है। इसलिए आप देखो तो यमन में ट्रूस की बात कर रहे हैं।
फिर इसराइल से जो भी एयरक्राफ्ट सिविलियन उड़ते हैं, वो सऊदी एयर स्पेस का इस्तेमाल कर सकें, इसके बारे में यहाँ पे बात की सऊदी अरेबिया के साथ। फाइनली कुछ अभी निकल के नहीं आया है, ठीक है, बट फिर भी एक चीज तो क्लियर है कि सऊदी अरेबिया के साथ बायलेटरली यूएसए इंगेज कर रहा है। अपने आप में एक बड़ी बात है, चूंकि यमन सिविल वॉर को लेके और जमाल खशोगी के मर्डर को लेके जो बाइडन ने बहुत हद तक ओपनली सऊदी अरेबिया को क्रिटिसाइज किया। तो अब जो बाइडन जो बाइडन ओपनली सऊदी अरेबिया के साथ बातचीत कर रहे हैं, ये भी अपने आप में बड़ी बात है। और जो बाइडन के लिए टाइम खत्म हो रहा है, चूंकि देखिए दिसंबर डेडलाइन सेट कर रखी है यूरोपियन कंट्रीज ने कि हम रशिया से तेल लेना बंद कर देंगे। रशिया एक स्टेप आगे है, रशिया बोल रहा है कि तुम क्या हमसे तेल लेना बंद करोगे, हम तुम्हें खुद ही तेल देना बंद कर रहे हैं। तो रशिया अपने oil exports to the Europe को कम कर रहा है। तो यूरोप के साथ बहुत ही अर्जेंट बेसिस पे क्या हो सकता है, तेल की कमी पड़ सकती है। तो यूरोपीय कंट्रीज क्या कर रही है, कोल फायर्ड पावर प्लांट्स को बढ़ा रही है, गैस फायर पावर, गैस तो खैर कम है, ऑयल पावर प्लांट्स को, बेसिकली कोल पावर प्लांट्स को यूरोपियन कंट्री शुरू कर रही है। जर्मनी, फ्रांस, स्पेन में सब में शुरू हो रहे हैं। तो इस बात को लेकर बाइडन टेंशन में क्लाइमेट के अगेंस्ट जो लड़ाई है वो कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। इसलिए इन्फ्लेशन को टैकल करने के लिए, एनर्जी प्राइसेस को स्टेबलाइज करने के लिए सऊदी अरेबिया की जरूरत है। बट सऊदी अरेबिया की तरफ से अभी भी कोई ओपन प्रॉमिस यहाँ पे मिला नहीं है। सऊदी अरेबिया देखिए इस समय पे अगर तेल की सप्लाई बढ़ाता है तो वो फिर अपॉर्चुनिज्म वाली बात हो जाएगी। रशिया के साथ सऊदी अरेबिया के कैसे रिश्ते हैं, ओवरऑल तेल को ज्यादा बढ़ा के कितने दामों पे बेचा जा सकता है, ये बहुत से फैक्टर्स हैं जो कि सऊदी अरेबिया और जीसीसी की कंट्रीज यहाँ पे डिस्कस करेंगी ऑयल प्रोडक्शन को बढ़ाने से पहले। उसके बाद मैं बता दूं कि जो बाइडन केवल सऊदी अरेबिया के राजा से नहीं मिले, वो और भी बहुत से लोगों से मिले हैं, जैसे कि for example prime minister Al Kadhimi of Iraq, president of UAE Sheikh Mohammed bin Zayed, Egyptian president Abdel Fattah al Sisi, Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani of Qatar, इन सब के साथ मिले। मतलब जीसीसी की ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज के साथ मिले हैं और पूरे रीजन में एक प्रकार का peace and balance Joe Biden लाने की कोशिश कर रहे हैं, ईरान को पीछे धकेलने की कोशिश कर रहे हैं, इसराइल के लिए एक पॉजिटिव फीलिंग लाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए एक बात तो क्लियर है, इसराइल के अगेंस्ट बाइडन ने यहां पे कुछ बोला नहीं है और यह बहुत पहले से क्लियर थी कि बाइडन कुछ भी बोलने वाले नहीं है। क्योंकि यहां पे इस पर्टिकुलर अरेना में एक बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रुपिंग बन रही है जिसका नाम है I two U two. I two में इंडिया, इसराइल, यूएई और यूएस। तो एक प्रकार का वेस्ट एशियन क्वाड है और ये वेस्ट एशियन क्वाड के अंदर पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ओवरऑल लॉन्ग टर्म का गेम यहाँ पे यूएस खेलने के बूट में है। डेमोक्रेसी, ह्यूमन राइट्स के कैपिटलाइजेशन के चलते ओवरऑल कुछ लोगों के साथ दुश्मनी हो जाए उससे कुछ मतलब होने वाला है नहीं। इसलिए इंडिया को लेके और सऊदी अरेबिया जैसी कंट्रीज को लेके जो जो बाइडन का स्टांस है वो काफी नम पड़ गया है। थोड़ा बहुत डोनाल्ड ट्रंप से यहाँ पे जो बाइडन सीख रहे हैं। फिर फूड सिक्योरिटी भी एक बड़ा एजेंडा है। तो वेस्ट एशियन रीजन के अंदर प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट लाना, इनोवेशन लाना, वाटर एनर्जी ट्रांसपोर्टेशन की फील्ड में इन्वेस्ट करवाना, क्रिटिकल इमर्जिंग और ग्रीन टेक्नोलॉजीज को आगे बढ़ाने के लिए यूएस और सऊदी अरेबिया के बायलेटरल रिलेशंस को इंप्रूव करना अच्छा है, तभी अब्राहम अकॉर्ड्स के रियल आप कह लो ऑब्जेक्टिव्स पूरे किए जा सकते हैं। यूएई और इसराइल के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है, कहीं ना कहीं इनफॉर्मली सऊदी अरेबिया उसका पार्ट है।
अगर यूएसए यहाँ पे ओपनली सऊदी अरेबिया से दुश्मनी लेके बैठ जाएगा तो अब्राहम अकॉर्ड्स के चलते जो भी बॉनहोमी बनी है, वो एक्चुअल ग्राउंड लेवल पे ट्रेड रिलेशंस में इंप्रूवमेंट नहीं दिखाएगी। इसीलिए यहाँ पे बायलेटरली सऊदी अरेबिया के साथ एंगेज कर रहे हैं कौन? आपके जो बाइडन। तो ये कुछ पॉइंट्स यहाँ पे बताए गए। ठीक है भाई। सिविल सोसाइटी को डिस्ट्रॉय करने वाला आर्टिकल है, कैसे बीजेपी सिविल सोसाइटी को बर्बाद कर रही है, इसके बारे में व्यू पॉइंट दिया हुआ है भाई, जिसको भी पसंद है वो पढ़ लीजिए इस आर्टिकल को। फिर नेक्स्ट अब पाथ टू ग्लोबल कनेक्टिविटी, ये मैं बोलूँगा काफी अच्छा आर्टिकल है, श्रीधर साहब का, तलीन कुमार जी का। Integrating terrestrial 5G networks with LEO satellite networks. देखिए टेरेस्ट्रियल 5G networks, 4G तो आप लोग हमेशा इस्तेमाल करते हो, 4G कैसे आता है? बड़े बड़े टावर लगा रखे हैं अलग अलग टेलीकॉम कंपनीज में, वहाँ पे उनको ओवरऑल तार लगे हुए हैं बैकएंड से, और वो सिग्नल्स ट्रांसमिट करते हैं, हमारे फोन में सिग्नल्स आते हैं, हम 4G network इस्तेमाल करते हैं, सिंपल है। 5G network, तो 5G network में प्रॉब्लम ये है कि जो टेलीकॉम इक्विपमेंट है वो आपको अपने बहुत पास लगाना पड़ेगा, ज्यादा दूर नहीं लगा सकते अगर 5G की रियल स्पीड आपको चाहिए। तो ऑथर यहाँ पे बोल रहा है कि जो टेरेस्ट्रियल ग्राउंड पे 5G के ऑप्टिकल नेटवर्क्स लग रहे हैं, अगर इनको साथ में इंटीग्रेट कर दिया जाए या नॉन टेरेस्ट्रियल नेटवर्क के साथ, मतलब 5G का नेटवर्क अगर ग्राउंड लेवल पे लग रहा है टावर, तो ये टेरेस्ट्रियल नेटवर्क हो गया, धरती पे आ गया। अब इस धरती के नेटवर्क को, जो नेटवर्क धरती पे नहीं उनके साथ जोड़ दो, तो जो नेटवर्क धरती पे नहीं है वो क्या है? सैटेलाइट नेटवर्क्स। तो जो सैटेलाइट नेटवर्क्स हैं, खासकर वो सैटेलाइट नेटवर्क्स जो लो अर्थ ऑर्बिट में 400-500 से लेके 1000 किलोमीटर की ऊंचाई पे है, इन लो अर्थ ऑर्बिट के सैटेलाइट नेटवर्क के साथ अगर आप जोड़ देते हो टेरेस्ट्रियल नेटवर्क को, तो आपको सीमलेस इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल सकती है। इसीलिए देखो तो स्टारलिंक, जिसको एलॉन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स चलाती है, और वन वेब जिसको भारती ग्लोबल चलाता है, ये ढाई हजार और छह सौ अड़तालीस, एलॉन मस्क की स्पेसएक्स ढाई हजार वेबसाइट और वन वेब छह सौ अड़तालीस लियो सैटेलाइट्स लॉन्च कर चुके हैं। क्यों? चूँकि इन सैटेलाइट्स के थ्रू ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी को बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। समझिए, इसके लिए रिलायंस जियो ने ज्वाइंट वेंचर भी किया है लग्जमबर्ग बेस्ड एसईएस और अमेजन के प्रोजेक्ट के ऊपर के साथ। मतलब 5G network ground level पर हम इंप्रूव कर रहे हैं और बाकी नेटवर्क को हम इंक्लूड कर रहे हैं किसके थ्रू? लियो सैट नेट्स के साथ। तो टेरेस्ट्रियल 5G network को अगर आप लो अर्थ ऑर्बिट के सैटेलाइट नेटवर्क के साथ जोड़ देते हो तो जबरदस्त यहाँ पे आपको फायदा देखने को मिलेगा। तीन मेन वजहें हैं इसको जोड़ने की। पहला, सर्विस कंटिन्यूटी मिलेगी। टेरेस्ट्रियल नेटवर्क्स और sat nets public safety, disaster management और इमरजेंसी सिचुएशन में ज्यादा अच्छी सर्विस, ज्यादा रिलायबल सर्विसेज प्रोवाइड कर पाएँगे। हम पहले से प्रेडिक्ट कर पाएँगे कि क्या गड़बड़ होने वाली है। फिर भाई टेरेस्ट्रियल बेसिस पे जो 5G services लग रही है ना, वो अनसर्व्ड और अंडर सर्व्ड एरियाज में नहीं जा सकती। अभी जब 5G services लगेंगी ना, आप देखोगे ज्यादातर सर्विसेज शहरों में होंगी। आप देखो 5G के जो भी ट्रायल्स होंगे बेंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई ऐसी जगहों पे होंगे या बड़े शहरों में होंगे, गाँव दराज के इलाकों में ये नहीं पहुँचेंगे जल्दी। तो गाँव दराज के इलाकों में भी 5G की लेवल की सर्विसेज को पहुँचाने के लिए और डिजिटल डिवाइड को खत्म करने के लिए 5G को अगर हम लो अर्थ ऑर्बिट सैटनेट से जोड़ देते हैं तो ये ऑब्जेक्टिव पूरा हो सकता है। फिर आगे क्या बताया जा रहा है?
कि सर्विस स्केलेबिलिटी, सैटनेट की अपनी एक अलग क्वालिटी है, मल्टीकास्टिंग, ब्रॉडकास्टिंग है, बड़े ज्योग्राफिकल एरिया के ऊपर सैटनेट अपनी ब्रॉडकास्टिंग कर सकता है। तो बेसिकली 5G network अगर आप केवल लगाते हो तो मान लो आप एक कार के अंदर हो, आप मूव कर रहे हो, अभी 5G network के टेलीकॉम टावर से आप दूर निकल गए तो 5G network टूट जाएगा। लेकिन अगर ओवरऑल सैटेलाइट नेटवर्क है लो अर्थ ऑर्बिट का, तो कितनी भी लंबी डिस्टेंस आप चल रहे हो, आप लगातार सैटेलाइट से कनेक्टेड हो गए, आपकी इंटरनेट कनेक्टिविटी आती रहेगी। इसीलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर आप टेरेस्ट्रियल 5G network को low earth orbit sat network के साथ जोड़ देते हो तो ये इंटीग्रेशन बड़ा ही जबरदस्त होगा। जो सर्विसेज मिलेंगी वो ज्यादा कंटिन्यूअस होंगी, ज्यादा रिलायबल होंगी, ज्यादा वाइड स्प्रेड होंगी। समझ गए? तो टेरेस्ट्रियल और सैटेलाइट नेटवर्क जो कि पहले इंडिपेंडेंट इकोसिस्टम की तरह देखे जाते थे, अलग-अलग इनके डेवलपमेंट की बात की जा रही थी, अब एक ऐसा समय आ गया है थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप का जहां पे टेरेस्ट्रियल नेटवर्क को सैटेलाइट नेटवर्क के साथ जोड़ के कंसोलिडेटेड तरीके से ग्राउंड लेवल पे डिप्लॉय किया जा रहा है, जो कि अपने आप में लॉन्ग टर्म में ओवरऑल ग्लोबल कनेक्टिविटी को बहुत हद तक इंप्रूव कर सकता है। ओके, तो टेरेस्ट्रियल कवरेज में जहां पे 5G communication services नहीं पहुंचेंगी वहां पे सैटेलाइट सर्विसेज पहुंचेंगी, और हर जगह पे सैटेलाइट सर्विसेज पहुंच नहीं सकती, इतनी रिलायबल नहीं हो सकती, इतने बड़े स्केल पे वो डिमांड को पूरा नहीं कर सकती, इसलिए 5G services को भी होना जरूरी है। कई बार ये देखा गया है कि जो टेरेस्ट्रिकल ऑप्टिकल फाइबर होता है उससे डेढ़ गुना 1.47 टाइम्स ज्यादा स्पीड देती है लियोसेट्स। अब लियोसेट की यहाँ पे इतनी तारीफ की गई है, बहुत से लोग बोलेंगे कि लियोसेट से ही दे दो ना, तो पॉसिबल नहीं है लियोसेट से इतनी बड़ी जनता को केटर करना। इसलिए इतनी बड़ी जनता को केटर करने के लिए बेहतर यही रहेगा कि हम लियोसेट नेट को जोड़ दें टेरेस्ट्रियल 5G network के साथ। बस यही इस पर्टिकुलर आर्टिकल का टॉपिक का इस ऑब्जेक्टिव है। I hope आपको समझ में आ गया, और इसके लिए बहुत हद तक बातचीत हो भी रही है, ठीक है ना। सरकार ने भी अपनी नेशनल डिजिटल कम्युनिकेशन पॉलिसी 2018 में अनाउंस किया था number of areas including the development of an ecosystem for local manufacturing of satellite communication system and promoting participation of private players for strengthening of satellite communication infrastructure. तो 5G तो हम लगा ही रहे हैं, सैटेलाइट कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को भी इंप्रूव कर रहे हैं through national digital communication policy 2018। और इसके बाद क्या होगा, दोनों को मिला देना, दोनों को इंटीग्रेट कर देना, दोनों को इंटीग्रेट किया तो जबरदस्त तरीके से ओवरऑल हम इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ा पाएंगे। और यहाँ पे डिमांड ड्रिवन मॉडल लाने की हम कोशिश कर रहे हैं। डिमांड ड्रिवन मॉडल मतलब कि जितनी ज्यादा डिमांड उतना ही ज्यादा आप नेटवर्क को सेटअप करो, उतना ही ज्यादा नेटवर्क को स्ट्रीमलाइन करो। मतलब ओवरऑल यहाँ पे फ्री में आपको चीजें नहीं बांटी जाएंगी, ठीक है ना भाई। जो भी लोग इस पर्टिकुलर सर्विस को इस्तेमाल करेंगे वो इसके लिए पेमेंट करेंगे। और इस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए एक रेगुलेटरी बॉडी भी है। डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस ने 2020 में सेटअप किया था IN Space, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. तो ये जो इन स्पेस है ये एक लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड करेगा प्राइवेट कंपनीज को, ताकि वो इंडियन स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर को एफिशिएंट तरीके से यूज कर सके, प्राइवेट इंडस्ट्रीज को प्रमोट कर सके, गाइड कर सके स्पेस एक्टिविटीज में। एक अच्छे रेगुलेटरी एनवायरनमेंट के अंदर एक प्रोग्रेसिव इंटरनेट और कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को सेटअप किया जाएगा सिंक्रोनाइज करके।
ये यहाँ पे बताया जा रहा है वी श्रीधर जी के द्वारा। फिर अगला भाई लेसन फ्रॉम कालाकुरुची। देखिए अभी तमिलनाडु में काफी बवाल हो गया। 17 जुलाई की मॉर्निंग को जब आपने टीवी खोला तो आप देखो तमिलनाडु में लगभग 3000 लोग राइट्स करते नजर आ रहे थे, दंगे करते नजर आ रहे थे। कहां पे? एक हायर सेकेंडरी स्कूल में, जो कि कनियामूर नाम की जगह पे कालाकुरुची में। क्यों? क्योंकि बारह बारहवीं कक्षा की बच्ची ने सुसाइड कर लिया। हालांकि उसके पेरेंट्स का यह बोलना है कि उसने सुसाइड नहीं किया है, उसका मर्डर किया गया है स्कूल की अथॉरिटीज के द्वारा। तो भैया furniture, school buses, vehicles, property सब तोड़ दी गई, बर्बाद कर दी गई, भयंकर बवाल हो गया। 110 तो पुलिस वालों को चोट आई है, deputy inspector general of police इनको चोट आई है। 60% जो व्हीकल्स थे पुलिस को उनको यहाँ पे जला दिया गया। एक्चुअली में कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि इस गर्ल की मौत का इस्तेमाल किया गया है ओवरऑल यहाँ पे राइट्स को प्रमोट करने के लिए। ऐसा बताया जा रहा है कि 3000 लोगों ने इस राइट्स में पार्टिसिपेट किया है और जो भी लोग इस राइट में पार्टिसिपेट कर रहे थे वो सब यहीं के नहीं थे, दूर दराज के इलाकों से आए थे टू व्हीलर्स पे। तो ओवरऑल बड़े ही ऑर्गेनाइज तरीके से इन राइट्स को यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया, ऐसा बोला गया। कुछ पॉलिटिकल और सोशल ऑर्गेनाइजेशन व्हाट्सएप ग्रुप बना के लोगों को मोबिलाइज कर रहे थे, एक समय पे लोगों को एक साथ बुलाया और यहाँ पे बड़े ही आप कह लो कॉम्प्रिहेंसिव, लॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल तरीके से वायलेंस किया गया। इंटेलिजेंस का फेलियर बताया जा रहा है, इतनी बड़े तादाद में मोबिलाइजेशन हो रहा था वायलेंस के लिए, तो ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को मुस्तैद रहना चाहिए था। एडवांस इंटेलिजेंस रहनी थी कि हाँ भाई इस प्रकार का कोई बवाल होने वाला है, पहले से इसको रोको, बट डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अपने आप में इंटेलिजेंस इकट्ठा नहीं कर पाया, इस बवाल को सही समय पे नहीं रोक पाया। ठीक है, एक और चीज हुई यहाँ पे, चूंकि गर्ल की पहली ऑटोप्सी हुई और उसको सुसाइड बताया गया, तो बाद में ओवरऑल पेरेंट्स ने डिमांड की कि दूसरी ऑटोप्सी करो। मद्रास हाईकोर्ट ने दूसरी ऑटोप्सी की डिमांड, मतलब दूसरा पोस्टमार्टम भी अलाउ किया। फिर जब दूसरे पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से पेरेंट्स खुश नहीं हुए तो उन्होंने बोला तीसरा पोस्टमार्टम करो, लेकिन तीसरा पोस्टमार्टम के लिए मद्रास हाईकोर्ट ने मना कर दिया। मद्रास हाईकोर्ट ने बोला एक काम करो, तीन फॉरेंसिक साइंस एक्सपर्ट्स की हम टीम बना रहे हैं, Jawaharlal Nehru institute of post medical education research के होंगे पुदुचेरी के, और ये मिलकर दोनों रिपोर्ट्स को स्टडी करेंगे और बताएंगे कि एक्चुअली में जो गर्ल की मौत है वो किस वजह से हुई है। एम के स्टालिन साहब ने लोगों से अपील की है कि प्लीज वायलेंस मत करिए, हम चीजों को सॉर्ट आउट कर रहे हैं। ओवरऑल बड़े-बड़े ऑफिशियल्स को ग्राउंड लेवल पे डिप्लॉय कर दिया गया है, बट नो डाउट इतने बड़े स्केल पे वायलेंस बिना प्लानिंग के नहीं हो सकता। यहाँ पे एक्टिवली प्लानिंग को प्रमोट किया गया, व्हाट्सएप के थ्रू इंफॉर्मेशन को शेयर किया गया, लोगों को एक जगह पे एक समय पे मोबिलाइज किया गया और फिर बड़े स्केल पे यहाँ पे राइट्स हुए और पुलिस इसको रोकने में सक्सेसफुल नहीं रही। फिर भाई चेस ओलंपियाड हो रहा है तमिलनाडु के अंदर, फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड पहले रशिया में होने वाला था बट यूक्रेन वॉर के चलते वहां से निकल गया। अभी जो फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड है इसमें 187 नेशंस पार्टिसिपेट करेंगे। इसकी पहले तो एक गाला सेरेमनी होगी चेन्नई के नेहरू स्टेडियम में और फिर 11 राउंड का ये एक्शन शुरू होगा ममल्लापुरम में। रशिया और चाइना यहां पे पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। मैग्नस कार्लसन जो कि नॉर्वे के हैं, बहुत बड़े चेस प्लेयर्स हैं, विश्वनाथ आनंद को कई बार हरा चुके हैं, वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए आ रहे हैं।
तो अपने आप में इंडिया के लिए एक बड़ी गर्व की बात है। इंडिया की तरफ से 30 प्लेयर्स जिसमें 15 वुमेन है वो इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे और इनको मेंटर कौन करेगा? विश्वनाथ आनंद जी। समझ गए भाई? तो बेसिकली इंडियन वुमेन भी यहाँ पे अपनी धाक जमाने की कोशिश करेंगे, इंडियन मेंस टीम भी अपनी धाक जमाने की कोशिश करेगी। और अपने आप में बड़ी बात यह है कि इंडिया ने सिर्फ चार महीने के टाइम पीरियड में तमिलनाडु सरकार के साथ आप कह लो you know coordinate करके ऑल इंडिया चेस फेडरेशन ने सिर्फ चार महीने के अंदर अंदर इस चेस ओलंपियाड की तैयारी प्रिपरेशंस पूरी कर ली, अपने आप में बड़ी बात है। वर्ल्ड चेस फेडरेशन अरेंजमेंट्स को फाइन ट्यून कर रहा है। ओके, 1400 प्लेयर्स यहाँ पे ओवरऑल इस चेस ओलंपियाड में पार्टिसिपेट करने के लिए आएंगे। सारे गेम्स का लाइव ब्रॉडकास्ट होगा, ठीक है ना। तो इसका पूरे इंतजामात सिर्फ चार महीने के अंदर किए गए हैं। तमिलनाडु की सरकार के एम के स्टालिन साहब ने इसको अप्रूवल दिया था। All India chess federation ground level पे इंप्लीमेंट मतलब इन्वॉल्व था और कुल मिला के ओवरऑल तैयारी हो चुकी है। जिस स्टेडियम में, जिस आप कह लो कन्वेंशन हॉल में ये ओवरऑल प्रोग्राम हो रहा है, वहां पे 500 वॉलंटियर्स तैनात किए गए हैं जो कि सबकी जरूरतों को केटर करेंगे। सिक्योरिटी पर्सनल्स, हेल्थ वर्कर सबको यहाँ पे तैनात किया गया। ओवरऑल ये गेम्स प्रॉपर तरीके से कंडक्ट हो जाएं, इसको इंश्योर करने के लिए, ठीक है भाई। तो ये ओवरऑल यहाँ पे न्यूज निकल के आ रही है। और फाइनली म्यांमार से रिलेटेड न्यूज, म्यांमार के अंदर चार लोगों को एग्जीक्यूट कर दिया गया। मिलिट्री तत्मादौ ने चार लोगों को एग्जीक्यूट किया। फरवरी 2021 में कूप हुआ था। अब तक 14,000 पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, 11,000 अभी भी जेल में बंद है, 2,000 लोगों को मार दिया गया। इनकी जो लीडर हैं ऑंग सैंग सी क्वी, इनको कुछ फोनी चार्जेस में सीक्रेट ट्रायल में 11 साल जेल के लिए डाल दिया और भी कुछ इल्जाम लगा दिए गए हैं। तो जब तक वो जिंदा रहेंगे तब तक वो जेल में रहेंगे। ये जो प्रो डेमोक्रेसी प्रोटेस्टर्स है ना, ये ओवरऑल सड़कों पर उतर रहे। देखिए पहले क्या था, पहले भी डेमोक्रेसी के प्रोटेस्ट होते थे, लेकिन मिलिट्री ताकत में थी तो लोग थोड़ा ढीले पड़े हुए थे। बाद में फिर एक कह सकते हो एक हाइब्रिड डेमोक्रेसी आई, डेमोक्रेसी प्लस मिलिट्री लीडर्स दोनों देश को चला रहे थे। ऑंग सैंग सी क्यू की पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी। इस बढ़ती पॉपुलैरिटी के साथ जो मिलिट्री थी, जो तत्मादौ थी, वो नर्वस हो रही थी। एकदम से कूप हुआ, ऑंग सैंग सी की हटा दिया गया। लेकिन अब लोग गुस्से में, अब लोगों को डेमोक्रेसी की आदत पड़ रही है, अब लोगों को फ्रीडम की आदत पड़ रही है और इसलिए लोग यहाँ पे सरकार के अगेंस्ट एजिटेशन कर रहे हैं। जो थोड़ा पीरियड आया था स्टेबल इकोनॉमिक ग्रोथ का सू की के अंदर, वो जा चुका है। मिलिट्री ने जो क्वासी डेमोक्रेसी स्टैब्लिश की थी वो यहाँ पे खत्म हो चुकी है। डेमोक्रेटिक एक्सपेरिमेंट खत्म हो चुका है। म्यांमार की मिलिट्री जनता राज कर रही है, अपने ऊपर पावर लाने की कोशिश कर रही है, लेकिन अपोजिशन भी तगड़ा आ रहा है, खतरनाक अपोजिशन आ रहा है। और इसकी वजह यह भी है कि भाई इकोनॉमिकली म्यांमार को नुकसान हो रहा है। म्यांमार की जीडीपी अठारह परसेंट गिरी है, 2019 कंपैरिजन में तेरह परसेंट कम है, ठीक है ना। एक अल्टरनेटिव नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनी है जिसका यह क्लेम है कि म्यांमार के बहुत से हिस्से इनके इलाके के कंट्रोल के अंदर है और जितना ज्यादा म्यांमार के जनता ओवरऑल यहाँ पे लोगों को मारेगी, पॉलिटिकल अपोनेंट्स को मारेगी, एग्जीक्यूशन करेगी, उतना ही ज्यादा म्यांमार के लोग नाराज होंगे, उतना ही ज्यादा इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म म्यांमार के अगेंस्ट बढ़ेगा। हालांकि इस रशिया यूक्रेन वॉर के चलते म्यांमार के ऊपर से ध्यान चला गया है और चाइना रशिया का अंधा सपोर्ट है म्यांमार को, इसलिए म्यांमार की जो मिलिट्री जनता है वो अपने मन के हिसाब से कुछ भी यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे करती नजर आ रही है। But over the course of time लोगों का गुस्सा बढ़ेगा और म्यांमार के मिलिट्री लीडर्स को हैंडल कर पाना धीरे धीरे मुश्किल होता जाएगा। तो ये था एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको मजा आया हो। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, हो सके तो ज्वाइन।